Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss all about Serum Institute of India Private Limited. आज हम लोग इस एक कंपनी के बारे में बात करेंगे और कैसे Serum Institute of India Private Limited दुनिया की सबसे बड़ी वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बनी, इस पे हम आज एक Case Study करेंगे। जो लोग कोशिश करते हैं वही एक दिन अपनी मंजिल को पाते हैं, इस बात को साबित किया है साइरस एस पूनावाला ने, जो Serum Institute of India Private Limited के मालिक हैं। और अगर आपको करोड़पति बनना है तो करोड़ों लोगों की किसी एक समस्या का समाधान आपको निकालना पड़ेगा, और अगर अरबपति बनना है तो अरबों लोगों की किसी एक समस्या का समाधान वहाँ पे फाइंड करना पड़ेगा। और यही किया है श्री साइरस एस पूनावाला ने। ये शब्द बिल्कुल फिट बैठते हैं इनकी पर्सनालिटी को। और श्री एस साइरस पूनावाला जो हैं वो चेयरमैन हैं पूनावाला ग्रुप के, और इन्होंने अरबों लोगों की समस्या का एक हल निकाला जिसका फ़ायदा जो है पूरी दुनिया में हुआ। और इन्होंने जो है अपना नाम ऐड करा लिया है अरबोपतियों की लिस्ट में, और ये जो है भारत के दस सबसे अमीर लोगों में इनका नाम आता है। और ये काम जो है इनके लिए कभी भी आसान नहीं था, बट इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की और ज़्यादा मेहनत का नतीजा भी जो होता है वो बड़ी कामयाबी होता है। अगर किसी ने ज़्यादा बड़ी मेहनत की है तो उसका रिज़ल्ट या उसकी कामयाबी भी उतनी ही बड़ी होगी। और आज जो इकसठ करोड़ रुपए की दुनिया की सबसे बड़ी वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसके मालिक ये बन गए हैं। और सफलता की कहानी को जो है हम लोग इनकी विस्तार से समझेंगे। इनका जन्म जो है हॉर्स स्प्रेडिंग व्यवसाय से जुड़े एक पारसी परिवार में हुआ था और इनके पिता का नाम सोली ए पूनावाला था। और 1946 में एक मेल और 12 फीमेल हॉर्सेस के साथ इन्होंने पूनावाला स्टड फार्म्स की स्थापना की थी। और शिक्षा जो इनकी हुई थी, स्कूलिंग जो इनकी हुई थी वो हुई थी द बिशॉप स्कूल पूना से हुई थी। और इन्होंने ग्रेजुएशन की जो डिग्री ली है वो कॉमर्स में ली है। और कॉमर्स में डिग्री लेने के बाद भी जो है इन्होंने मेडिकल से जुड़ी हुई इतनी बड़ी कंपनी को जो है इंडिया में खड़ा किया, जो इनके लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और जो इनका ग्रेजुएशन का जो कॉलेज था वो बिरहान महाराष्ट्र में पड़ता है और इसको हम लोग Brihan Maharashtra college of commerce बोलते हैं। और फिर अपने पैतृक व्यवसाय को इन्होंने ज्वाइन किया अपने ग्रेजुएशन को करने के बाद। और कुछ दिन के बाद जो है इन्होंने अपने पैतृक व्यवसाय को वहाँ पे छोड़ दिया। और काम करने, इसमें काम करने के बाद इन्होंने सोचा कि आने वाले समय में कार रेसिंग का अच्छा भविष्य है, अच्छा फ्यूचर है, और फिर इन्होंने उधर स्विच कर दिया। बट पैसों की कमी की वजह से जो है ये वहाँ पे जो है काम नहीं कर पाए या उस व्यवसाय को आगे लेके नहीं जा पाए, और इन्होंने अपने उस आइडिया को वहाँ पे टाइम रहते ड्रॉप कर दिया। फिर कुछ ऐसा ये सोचने लगे या ऐसे करने का ये सोचने लगे जिसका संबंध जो है हर एक इंसान से है, हर एक लास्ट पर्सन से है, और कुछ ऐसा करने का इन्होंने ठाना जिसका फ़ायदा जो है हर एक इंडिविजुअल को मिले, गरीब से गरीब इंसान को मिले। और उस समय में जो है इनके फार्म के जो रिटायर्ड घोड़े थे उनको सरकार द्वारा संचालित वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी या संस्था हॉपकिन इंस्टीट्यूट जो मुंबई में है को दान कर दिया जाता था। और सीरम से, घोड़ों के सीरम से जो है वहाँ पे बहुत सारी वैक्सीन्स बनाई जाती थी जो उस दौर में बहुत महंगी होती थी। और उस टाइम पे जो है गरीब आदमी को जो है या गरीब व्यक्ति को जो है वैक्सीन खरीदने में बड़ी परेशानी थी, और हर एक इंसान जो है उस टाइम पे जिसके पास पैसे नहीं हुआ करते थे वो वैक्सीन को नहीं खरीद सकता था, जिसके कारण बहुत सारी बीमारियों के चलते बहुत सारे गरीब लोग जो हैं पर ईयर अपनी जान से हाथ धो बैठते थे। और उस टाइम जो हैं कुछ बीमारियां, कुछ महामारी हवा में फैल के जो हैं बहुत सारे गांव जो है तबाह कर देती थी। और ये जो बीमारियां रोकी जा सकती थी वो वैक्सीन्स के थ्रू ही रोकी जा सकती थी, या इनके बीमारियों के प्रभाव को जो है जो कम किया जा सकता था वो वैक्सीन के थ्रू ही किया जा सकता था। और इसका लाइव एग्जांपल आज के टाइम में कोरोना वायरस का जो एक संक्रमण हुआ था या कोरोना वायरस की जो एक बीमारी आई थी उससे भी आप जोड़ के समझ सकते हैं। और कोरोना की वैक्सीन भी जो है इन्होंने बनाई है और उसमें भी जो है इनका बहुत बड़ा योगदान है। तो साइरस पूनावाला का जो मोटिव था वो था सस्ती वैक्सीन बनाने का, जिसमें बाद में कामयाब भी हुए और इन्होंने गरीब से गरीब आदमी को कम कॉस्ट पे कम कॉस्ट में वैक्सीन्स को दिया है या पहुंचाया है। और इनके पास में कोई मेडिकल डिग्री न होने के कारण इनको इस काम में बड़ी दिक्कत आई, बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा और पैसों की भी इनको दिक्कत थी। बट इस कंपनी को स्टार्ट करने से पहले इन्होंने अपने भाई से बात की जिनका नाम है जावरी पूनेवाला, और उनके साथ मिलकर जो है इन्होंने मार्केट से बारह हज़ार डॉलर का उस टाइम पे फंड ले लिया। और जो फिर पैसों की कमी पड़ी, इन पैसों को लेने के बाद उसको इन्होंने जो है पूरा किया या उसको इन्होंने फुलफिल किया अपने पिता से बात करके। और अपने पिता से इन्होंने बात की और इनके पिता ने जो है इनको वहाँ पे सपोर्ट किया और इनकी फैमिली ने इनको सपोर्ट किया। और इनका जो जज्बा था या जो हार्ड वर्किंग नेचर था उसके चलते इन्होंने 1966 में जो है serum institute of India limited की स्थापना की और इन्होंने जो है हाफकिन इंस्टीट्यूट मुंबई की डॉक्टरों की जो टीम थी उसको नौकरी पर रखा या वहाँ से इन्होंने जो है उनको रिक्रूट किया और अपनी इस टीम की मेहनत और अपनी खुद की कड़ी मेहनत के बाद साइरस पूनावाला ने जो है दो वर्ष के टाइम के बाद अपनी कंपनी की पहली एक वैक्सीन जो है वहाँ पे बनाई और ये एंटी टेटनस सीरम था जिसको इन्होंने बनाया। और बाद में अस्पतालों में बात करके या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बात करके इन्होंने जो है सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों तक इन वैक्सीन्स को सप्लाई किया और इनको कॉन्ट्रैक्ट भी जो है मिलने लगे। ये इनकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी और आज जो है ये company DTP vaccine, anti snake venom serum, M M vaccine और diphtheria vaccine, tetanus vaccine, pertussis vaccine, HIV vaccine, BCG vaccine, mumps vaccine, R hepatitis vaccine B, rubella, COVID nineteen vaccine और बनाती है और पूरे इंडिया में जो है इसको भेजती है। और इंडिया से अलग भी जो है 140 देशों में जो है ये इन वैक्सीन्स को जो है एक्सपोर्ट करती है। और विदेशों में भी जो है serum institute of India private limited के जो हैं प्लांट्स हैं और डब्ल्यू एच ओ से इनकी सभी वैक्सीन्स जो हैं प्रमाणित हैं और इनकी वैक्सीन से करोड़ों लोगों को पर ईयर फ़ायदा होता है। और 18 के दशक में जो है भारत में आई कई सारी महामारियों से इनकी वैक्सीन्स ने बहुत सारे लोगों की जान बचाई है और वहाँ पे संजीवनी का काम किया है, जिसके चलते जो है 2005 में इनको पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया। और विश्व में जो है आज इनकी कंपनी का बहुत बड़ा नाम है और इनकी कंपनी ने जो है बहुत नाम कमा लिया है। और अभी तक इन्होंने 1.5 बिलियन डोजेज़ को जो है मैन्युफैक्चर कर लिया है। और अभी जो serum institute of India private limited के सीईओ हैं उनका नाम है मिस्टर आधार सी पूनावाला, जो अभी इस कंपनी के सीईओ हैं। और जो श्री साइरस एस पूनावाला हैं ये इसके चेयरमैन हैं। तो ये बहुत बड़ी एक प्रेरणा है या बहुत बड़ी एक जो है मोटिवेशन है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए कंपनी की स्टोरी जो अभी अपना ग्रेजुएशन कर रहे हैं, अपना मास्टर्स कर रहे हैं किसी भी बायोलॉजिकल स्ट्रीम में, और वो इन फ्यूचर अपना कोई वेंचर या अपना कोई स्टार्टअप खड़ा करना चाहते हैं, तो वो इस कहानी से सीख ले सकते हैं कि कैसे एक कंपनी को खड़ा किया जाता है। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.